तो आज हम बात करने वाले हैं 2017 में आई मूवी हॉस्टाइल के बारे में हॉस्टाइल का मतलब होता है शत्रू या दिश्मन तो मूवी की कहानी में हम जानेंगे कि कौन किसका शत्रू है तो हब बात करते हैं इस मूवी की कहानी की जिसमें पूरी दुनिया बरबाद है और किस चीज ने इसे बरबाद किया है इस कहानी में हम देखेंगे तो हर मूवी की तरह कुछ लोग इस बरबादी को जेल कर जिन्दा बचे हुए हैं और इनी में से एक है जूलियट जिसके उपर ये पूरी मूवी बेस्ट है तो पहले हम जूलियट की अभी के कंडिशन को जान लेते हैं जैसे की वो अभी एक 36 लोगों के ग्रूप के साथ रहती है और उसका काम है उन सब के लिए डेली यूज में आने वाली चीज़ों को ढूनना इसलिए वो अपने बेस से बाहर अपनी एक वैन से सामान ढूनने के लिए निकल जाती है उसके वैन में कुछ हतियारों के साथ उसके पती जैक की फोटो भी है जैक महाशे के बारे में आगे जानेंगे अब रास्ते में जूलिएट को कुछ खाली पुरानी खराब हुई कार्स मिलती है जिन में से वो काम की चीज़े निकलने के बात आगे बढ़ती है थोड़ा और भटकने के बात वो एक खाली बरबाद हुई एक गैस स्टेशन पर पहुशती है और वो साब्धानी के साथ हाथ में गन लिया अंदर जाती है वो स्टेशन उसे सेफ लगता है तो जूलिएट वहाँ थोड़ा रेस करने लगती है पर तब है उसे एटिक से किसी के गुराने की आवाज आती है जिसे सुनकर वो डर तो गई थी पर बिना घबराई वो वहाँ से निकल जाती है अब वो अपने रेडियो से बेस में बात करती है जिससे हमें पता चलता है कि वो क्रेट़र जो इस एटिक में था वो दिन में बाहर नहीं निकलते और जूलियट का कमांडर उसे अपना काम करने को बोलता है और खत्रों में ना पढ़ने का ग्यान देता है अब जूलियट को जादा समान नहीं मिला था और उसकी बैटरी भी खत्म होने वाली थी इसलिए वो अपने बेस जल्दी पहुशने के लिए एक शॉर्टकट लेती है अब स्लैशर्स और एपोकलिप्स मूवी का एतिहास कवा है जिसने शॉर्टकट लिया वो मरेगा तो देखते हैं जूलियट जी के साथ अब आगे क्या होगा तो थोड़ी दूर ड्राइफ करने पर उसे एक वैन दिखाई देती है सप्लाइस कम होने की वज़ा से वो उस वैन में काम करने की चीज़े ढूंडने जाती है तो उसे वैन के बाहर एक गायल बूड़ा आदमी मिलता है वो जूलियट को उसे मारने के लिए बोलता है और बताता है कि उस पर रात में उन क्रीचर्स ने हमला किया था जिसकी वज़ा से वो इस हालत में हैं और बूड़े आदमी ने उस क्रीचर को उसकी ही वैन में बंद कर रखा है पर जूलियट उस आदमी को मार कर अपने गोली बरवाद नहीं करना चाती थी इसलिए वो वैन में चाकर उस क्रेचर से लड़कर उसे मार देती है अब वो बाहर आती है तो वो आदमी मर चुका था तो जूलियट सप्लाइस लेकर अपनी वैन से बेस की ओर निकल जाती है अभी जो उसने किया उससे उसका काफी टाइम चला गया था और रात होने ही वाली थी उससे और हमें अब दोनों को पता चलता है कि रात में वो क्रेचर सपनी सप्लाइस के लिए निकलते हैं तो जूलियट उनका सप्लाइ ना बने इसलिए स्पीर तोड़ी तेज करके बेस की ओर जाने लगती है अब उसका ध्यान उसकी और उसके पती की फोटो पर पड़ता है और अचानक हवासी वो फोटो ओड कर वैन के बाहर चली जाती है जिससे जूलियट का ध्यान बटकता है और उसकी वैन अनबैलेंस डो कर पलट जाती है हम अभी तक जूलियट के प्रिजन लाइफ के बारे में जान रहे थी पर अब एपोकलिप्स के पहले उसकी लाइफ कैसी थी उसके बारे में जानेंगे क्योंकि मूवी के बीचों बीच में जूलियट के पास्ट को अचानक दिखाया जाने लगता है जो कि काफी खराब लगता है अब हम जूलियट वापस बार में आकर रिंग कर रही थी काफी देर से उसे जैक का कॉल आ रहा था जिसे वो इक्नोर कर रही थी तब ही उसे टीवे पर एक न्यूस दिखती है जिसमें वो एक ट्रेन स्टेशन पर हुए कैमिकल अटेक के बारे में बता रहे थी जिसमें लगबख 40 लोग मारे जा चुके हैं वो घबरा कर जैक का कॉल उठाती है जैसे किसी और सक्षने किया था वेल तो वो जूलियट को बताता है कि जैक जिन्दा है पर उसकी हालत बहुत खराब है भाग कर जूलियट हास्पिटल पहुचती है तो जैक उसे जिन्दा मिलता है पर वो पूरी तरह से आइसोलेटिड था और वो कुछ बोल भी नहीं पा रहा था जूलियट को पूरा यकीन था कि जैक ठीक हो जाएगा इस हालत में भी वो जैक जूलियट से प्यार करता था जब अगले दिन जूलियट जैक के वाट में आती है तो जैक वहाँ था ही नहीं जैक की देथ हो चुकी थी और उसकी बाड़ी को हॉस्पिटल वालों ने ही कहीं दफना दिया बिना किसी को बताए क्योंकि वो कैमिकल से संक्रमित था अब जैक की मौत पर जूलियट फूट फूट कर रोने लगती है जब वो जिन्दा था तो उससे जैक और उसके प्यार की कोई कदर ही नहीं थी अब उसकी जाने के बार जूलियट को एहसास होता है कि जैक उसके ये किसी फरिष्टे के जैसा था और तब से लेकर आज तक वो जैक की यादो और अच्छायों के सहारे ही सिंदा है तो ये था जूलियट का पास्ट तो अब हम जानते हैं कि प्रेजन्ट में वैन पलटने की बात क्या हुआ अब रात में जूलियट को होश आता है तो वो देखती है कि उसका एक पैर तूट चुका है और उसका तूटा हुआ पैर उसे की वैन के नीचे फसा हुआ है अगल बगल देखने पर उसे वैन के बाहर गन मिलती है जिसे वो एक जुकार बनाकर अपनी ओर खीचती है पर उसकी किस्मत उतनी अच्छी कहां उसका वो जुकार काम नहीं आता तो अपनी फसे हुए टांग को जैसे तैसे करके वो स्वैन के नीचे से निकालती है इन सबसे उसके पैर की हड़ी बाहर आ गई थी तो वो उस जगा पर अलकोहर डालकर उसे हड़ी पर जोर से मार कर उसे वापस अंदर करती है जिसमें उसकी बहुत चीखे निकलती है पर उसकी चीखे उसके दर्थ के आगे मामूली थी तो अब वो अपने पैर पर कुछ कपड़ा बान कर उसे जितना अच्छे से हो सके बैंडिज करती है और एडियो की मदद से वो अपने बेश से संपर करने की कोशिश करने लगती है पर उसका संपर्क उनसे होता ही नहीं है तो अब वो और भी जादा पैनिक करने लगती है उसकी चीखे सुनकर एक क्रेचर भी वहाँ आ चुका था उस क्रेचर की होने का एसास जूलियट को भी होता है और वो जल्दी से अपना गन उठा कर अंदर वैन में आती है हम उस क्रेचर की टांगो को देख पाते हैं जो कि हमें इंसानों जैसी ही लग रही थी पर बहुत पतली थी वो क्रेचर वहाँ से जाने लगता है तभी जूलियट की रेडियो पर उसके बेज से किसी का जवाब आता है और वो जल्दी से उस रेडियो को बन कर देती है पर क्रेचर ने उस रेडियो की आवास को सुन लिया था और वो वैन की तरफ वापस आने लगा था तो जूलियट रेडियो को आन करके वैन के बाहर फेक देती है वो creature रेडियो पर पहुँच कर उसे उठा कर वहां से कहीं दूर फेक के चला जाता है अब जूलियट वैन में से कुछ stick lights निकाल कर वैन के बाहर आती है और उस रेडियो को ढून लेती है पर वो भी अब उस creature की नजर में आ गई थी और यहां हम उस creature के face को भी देख पाते हैं चूकि हम इनसानों की तरह ही थी और शायद उस chemical की वज़ा से थोड़ी डिकम्पोस से अजीब सी हो गई थी चूलियट उससे बचने के लिए भाग कर वापस वैन में आती है और सामने gun point कर उस creature के सामने आने का wait करने लगती है पर वो creature उसके पीछे से आकर उसे पकड़ लेता है और वो उससे बचने के लिए वैन का ऐसे लेटर दबा कर रेज देती है जिससे वो creature वाँ से भाग जाता है यहाँ हम दो चीस समझते हैं पहली कि उन creatures को थोड़ा कम दिखता है पर वो smart है और दूसरा की उन्हें आवास पसंद नहीं चूलियट अभी भी चौकरना थी और तब ही वो creature उसके पास वापस आता है जिससे चूलियट कोली मार कर भगा दीती है हम नोटिस कर पाते हैं कि वो creature या तो चूलियट को मारना नहीं चाहता या फिर वो बहुत जादा लेजी है चूलियट की दुबारा रेडियो ट्राइक करने पर उसे बेस से रिपलाई आने लगा था और वो उसे वैन में लगे ट्रैकर को आन करने को बोलते हैं जिससे वो चौपर लेकर उसे रेस्क्यू करने वहाँ पर आ जाएंगे चूलियट वैन का ट्रैकर आन कर देती है और उस क्रेचर से वो बचने की पूरी कोशिश कर रही थी अब उसके बेस वाले बताते हैं कि उन्होंने उसे लोकेट कर लिया है और वो उसे बचाने आ रहे हैं इतने में ही उस creature ने वैन के सामने का शीशा हटा लिया था अब वो जूलियट की तरह बढ़ने लगा था जूलियट अपनी समझतारी दिखा उसके पास आने से पहले वैन की लाइट सौन कर दीती है जिसे देख वो creature वहाँ से भाव जाता है क्योंकि उन्हें रोशनी पसंद नहीं इसलिए वो दिन में भी बाहर नहीं निकलते जूलियट वापस अपने बेस वालों से बात करती है उसे पता चलता है कि वो अब उसके पास नहीं आ रहे हैं क्योंकि वो डेंजर जोन में हैं और अगर वो सुबा तक जिन्दा बची तो उसे लेने वो आएंगे मतलब जिन के लिए वो सप्लाइस लेने आई थी उन्होंने जूलियट को मरने के लिए वहीं पर छोड़ दिया था अब ऐसे में तो किसी भी इनसान की हिमर टूट जाए तो जूलियट भी उमीद खोकर शांत वैन में बैठी थी तभी उसे एक कार की आवाज सुनाई देती है और वो उन्हें हौन बजाकर अपने पास बुला लेती है पर वो लोग लूटेरे थे और उन में से एक जूलियट को मारने की कोशिश करता है जिसे वो क्रियचर मार देता है अब क्रियचर को वहाँ देख उस लूटेरे की साथ ही वहाँ से भाग जाते हैं और हम समझ पाते हैं कि उस क्रियचर ने जूलियट की जान उन लूटेरों से बचाई पर ये बात जूलियट को समझ नहीं आती और वो उस creature को उस लूटेरे को खाते देखकर उस creature के हाथों से मरने से अच्छा वो suicide करने का फैसला करती है पर वो खुद को गोली नहीं मार पाती और उस creature से लड़ने का फैसला करती है तो अब वो पैट्रोल का एक कैन और फ्लेयर लेकर वैन से बाहर निकलती है पैट्रोल कैन को थोड़ी दूर पर रखकर फ्लेयर को जलाने के बाद उस creature को अपनी और बुलाती है उस creature के नस्दीक आते ही चूलियट कैन को शूट करके बलास्ट करती है जिससे वो creature बच जाता ह और तभी वो creature चूलियट की पास आकर उससे उठाकर दूर फेक देता है अब वो creature उसकी और दुबारा बढ़ने लगा था जिससे इस बार चूलियट उस creature को शूट कर देती है और वो creature नीचे गिर कर मढ़ने लगा था तो अब चूलियट भी रिलैक्स होकर वहीं पर लेट जाती है क्योंकि सुबा होने ही वाली थी और हम देख पाते हैं कि वो creature भी अभी तक मरा नहीं है वो धीरे धीरे जूलियट की तरफ बढ़ रहा है और उससे अपनी करीब आता देख जूलियट उससे शूट करती है पर कन की कोलियां खत्मों गई थी कन रिलोट करने से पहले ही वो creature उसकी body के उपर आ गया था और वो जूलियट की face को ऐसे चूता है जैसे उसे जैक चूता था और अब जूलियट और हमें समझने में बिल्कुल भी देर नहीं लगती कि वो creature कोई और नहीं बलकि जैक ही है और वो रात भर जूलियट के पास उसे ऐसास दिलाने की कोशिश कर रहा था कि वो जैक है इसलिए काई मौके मिलने के बावसूत भी उसने जूलियट को नहीं मारा अब जूलियट को जैक की वो दो बाते याद आती हैं अगर उसे पहले याद आ गई होती तो जैक इस condition में नहीं होता पहली की अगली लेस के पीछे की ब्यूटी को समझो और उन दोनों का मिलना उनकी किस्मत में था जिस पर अब चूलियट को पूरी तरह से यकीन हो गया था लास्ट में वो जैक को आई लव यू बोलकर गन से खुद को और